हेलो, मैं डॉक्टर Rajeev Verma हूँ। मैं Manipal Hospital द्वारका में ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, दिल्ली में सर्दी काफ़ी पड़ती है और इस साल तो सर्दी काफ़ी ज़्यादा हो रही है और नवंबर से ही तापमान काफ़ी कम हो गया है और कोल्डेस्ट डे भी आया है छः पॉइंट नौ डिग्री पे। हम सभी जानते हैं और हम ओ पी डी में भी पेशेंट्स देखते हैं जिनको सर्दियों में जोड़ों की और पीठ की दर्दें बढ़ जाती हैं। इसका एक्चुअली साइंटिफिक रीज़न है क्योंकि सर्दियों में जॉइंट्स और मसल्स स्टिफ हो जाते हैं। जनरली मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम की स्टिफनेस होती है सर्दियों में। आज मैं बताऊंगा आपको कैसे इन दर्दों से, इन तकलीफ़ों से बचा जाए। खासकर हमारे जो एल्डरली पॉपुलेशन है उनको ये तकलीफ़ कई गुना बढ़ जाती है। उसके लिए सबसे ज़रूरी तो है कि हम जब भी सुबह उठें थोड़ा अपने आप को वार्म अप करें। कहीं जाने से पहले, खासकर एल्डरली पॉपुलेशन को इवन बाथरूम जाने से पहले उठ के बिस्तर पे बैठें, अपना ब्लड फ्लो बढ़ाएं, थोड़ा पैर की मूवमेंट और घुटनों की मूवमेंट करें, तब उठ के बाथरूम जाएं या किचन जाएं। और ज़रूरी है कि रोज़ कुछ ना कुछ एक्सरसाइज करें, जैसे वॉकिंग, साइकिलिंग, या जिनके पास कुछ घर पे वेट्स रखे हुए हैं तो वो थोड़े वेट फ्री वेट्स की एक्सरसाइज करें, चाहे छोटे से छोटा दो किलो का डंबल हो, अपने मसल्स और जॉइंट्स की उससे एक्सरसाइज करें। दूसरा, हम क्या कर सकते हैं, अपनी डाइट विंटर अप्रोप्रिएट बनाएं, जैसे गर्म पदार्थ लें, कॉफ़ी, टी, ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा लें, सूप्स लें। उसके अलावा मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स लें, जो डेयरी प्रोडक्ट्स होते हैं, उससे भी हमें विटामिन डी, कैल्शियम मिलता है। उसके अलावा हम जो लोग नॉन वेज लेते हैं वो फ़िश ऑयल्स ले सकते हैं या सैल्मन फ़िश ले सकते हैं, जिससे हमें अपनी मसल और बोन के न्यूट्रिशन मिलती है। इसके अलावा जब भी हम बाहर जाएं, खासकर एल्डरली पॉपुलेशन, अच्छे से अपने आप को कवर करके जाएं, गर्म कपड़े पहनें, कैप और ख़ासकर दस्ताने भी ज़रूर पहनें और गर्म जुराबें पहनें। इन सब चीज़ों से हम अपने जोड़ों का ख्याल रख सकते हैं और सर्दी से अपने जोड़ों पे इफ़ेक्ट कम कर सकते हैं और मसल्स पे इफ़ेक्ट कम कर सकते हैं। उसके अलावा मैं एक सलाह और ज़रूरी देना चाहता हूँ कि जब भी कहीं पे भी किसी भी जोड़ में थोड़ा बहुत भी दर्द हो तो जैसे सर गर्मियों में हम टाल देते हैं, चलिए कोई नहीं दो दिन बाद दिखाएंगे, चार दिन बाद दिखाएंगे, ऐसा ना करें क्योंकि ज़रा सी भी दर्द एक्चुअली सर्दियों में वो एग्रेवेट हो जाती है और मल्टीपल टाइम्स होने के बाद फिर जब आप प्रेजेंट करते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है, उसको फिर ठीक करने में भी उतना ही टाइम मिलता है। तो खासकर एल्डरली पॉपुलेशन से मेरी सलाह है, कहीं भी जोड़ों में, मसल्स में दर्द हो या मूवमेंट में कमी है स्टिफनेस की वजह से, तो जाके अपने डॉक्टर से मिलें। हम आपको तरीके बता सकते हैं कैसे उससे आप अपने आप को बचा सकते हैं। धन्यवाद।